गुड मॉर्निंग, जय श्री राम। आज का दिन 22 जनवरी। तो आज हम हिंदुओं के लिए तो Diwali ही है तो सब लोग आज Diwali मनाएंगे। आज मैंने हॉस्पिटल से छुट्टी ली हुई है बस, तो आज मैं पूरी तैयारी करूँगी। आप देख रहे हैं नाश्ता बन रहा है, यहाँ पे मैगी बन रही है। मिशिका ने आज बोला कि मैं मैगी खा के जाऊँगी। कल मशीन लगाई थी, कपड़े सब वॉश किए यहाँ पे, तो कपड़े सूखने का बड़ा प्रॉब्लम है। फिर आके मैंने मिशिका को उठाया। आज बाहर का वेदर आप देख सकते हैं, विंडी है पर बारिश नहीं हो रही है, दैट्स गुड थिंग। तो बस मिशिका को उठा के, अब मिशिका की सबसे अच्छी बात है वो सुबह हंसते हुए उठती है। फिर उसने मुझे गुड मॉर्निंग किया। गुड मॉर्निंग करने के बाद वो दो मिनट लेती है बैठी, फिर आके उसने मुझे प्यार किया, किस्सी दी उसने मुझे और बताया। <laughs> फिर मैंने उसे बोला कि चलो ठीक है आप ब्रश वगैरह करो। तो फिर वो गई वहाँ पे, उसने ब्रश करा, फिर वो रेडी हुई स्कूल के लिए। वो देखो बहुत हैप्पी है क्योंकि आज मैगी है नाश्ते में उसके, तो वही बता रही है कि आज स्कूल में कुछ पी डे है, तो वो बहुत हैप्पी है कि खेलने को मिलेगा बहुत सारा। तो बस उसके बाद मिशिका रेडी हो गई, डैड उसको लेकर निकल गए इसके स्कूल के लिए। तो बस वो स्कूल बड़ा खुश होकर जाती है, यहाँ पे बच्चों पे टेंशन नहीं होती स्कूल जाने में, तो इसलिए बच्चे बहुत खुश होते हैं ये। तो अच्छा लगता है मुझे यहाँ का स्टडी सिस्टम। बस मिशिका जा रही है स्कूल, बाय कर रही है मुझे एंड निकल गई है वो। मैं उसको बाहर तक छोड़ने के लिए आती हूँ जिस दिन भी मेरी छुट्टी होती है, और कभी-कभी मैं भी छोड़ने जाती हूँ जब डैडी बिज़ी रहते हैं उसके। उसने मुझे हग की, आई लव यू बोला और वो निकल चुकी है स्कूल के लिए। आ, जब वो जा रही होती है तो मुझे बड़ा अजीब सा लगता है, मैं छुट्टी होती है तो, पर ठीक है स्कूल तो जाना ज़रूरी है। तो आज हस्बैंड जब वापस आए तो मैंने हस्बैंड से पूछा मैं आपको ब्रेड बटर दे दूँ ब्रेकफास्ट के लिए, उन्होंने बोला ठीक है। तो मैंने हस्बैंड को दे दिया और मैंने अपने लिए भी चाय एंड ब्रेड और बटर मैंने भी नाश्ता किया। नाश्ता करने के बाद में मुझे और तैयारियां करनी थी, तो बस उन्हीं तैयारियों के बारे में सोच रही थी कि क्या-क्या बनाना है। फिर मैं नहाई, मैंने भगवान जी का भोग तैयार करा। उसके बाद मैंने मूंगफली भुनी है, मैं इसकी बर्फ़ी बनाऊंगी। आ, ये ड्राई फ्रूट क्रम्बल्स हैं, तो हाँ ड्राई फ्रूट क्रम्बल्स और मूंगफली की बर्फ़ी, ये आटा भून रही हूँ मैं पंजीरी के लिए। तो बस देख सकते हैं मेरा भोग रेडी हो गया है, पंजीरी बन चुकी है। ये मूंगफली की बर्फ़ी मैंने जमा दी है अच्छे से। अभी मैं इसके टुकड़े कर लूँगी और फिर दिखाती हूँ आपको। ये खाने में बड़ी ही अच्छी थी और तो बस, पर अभी मुझे मीठे के बारे में कुछ भी नहीं पता, और क्योंकि हमें चखना नहीं है, भोग है ये। तो ये मैं आपको दिखाती हूँ मेरे घर में जो पूजा हुई उसकी झलकियाँ हैं ये थोड़ी सी। और बस मैं नहा धो के तैयार हुई। मुझे आज मिशिका को स्कूल लेने के लिए जाना था, तो मैं मिशिका को स्कूल से लेके वापस आ रही हूँ और वो मुझे बता रही है कि आज उसका स्कूल में डे बहुत ही अच्छा था, उसको बहुत मज़ा आया।
बहुत सारे गेम्स हुए थे और खेला उसने, खूब उसको मज़ा आया। तो बस हम यहाँ से निकल गए, बातें करते हुए जा रहे हैं दोनों माँ बेटी और डिस्कस कर रहे हैं। मैं मिशिका को बता रही हूँ कि आज हम Diwali सेलिब्रेट करेंगे, राम जी घर आ रहे हैं वापस। तो उसके लिए बस मैंने उसे बताया, फिर हमने एक प्यारी सी सेल्फी क्लिक करी। आप ये देख सकते हैं शाम की तैयारी, पूजा पाठ की तैयारी हो चुकी थी, मंदिर सज चुका था। तो मैंने जितना मुझसे बन पड़ा, कोशिश हुई, मैंने उस दिन भगवान के स्वागत के लिए अपने मंदिर को सजाया। तो आपको मेरा मंदिर कैसा लगा बिल्कुल ज़रूर कमेंट में बताइएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, तो और भी अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहेंगी। और देख सकते हैं मेरा मंदिर, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ये मेरी बेटी रेडी हुई, उसने भी सूट पहना है आज, तो बस वो भी बहुत सुंदर लग रही थी। और ये मैं पूजा करते हुए, हस्बैंड का काम ख़त्म हो गया था, वो भी रेडी आ, होकर आ गए थे पूजा के लिए। तो बस हमने सबने मिलकर पूजा की और उसके बाद में फिर मैंने डिनर की तैयारी स्टार्ट कर दी। डिनर में मैं बना रही हूँ पनीर। तो ये ढाबा स्टाइल पनीर है, इसकी रेसिपी अगर आपको चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं ज़रूर दूँगी। तो मैंने पनीर रेडी किया एंड फिर पनीर रेडी करने के बाद, पनीर के लिए मैंने पनीर को थोड़ा सा शैलो फ्राई किया था, ज़्यादा नहीं, बहुत हल्के से। एक चम्मच तेल में आप उसको एक फ्राई पैन में फ्राई कर लें, उसकी ग्रेवी रेडी कर दी थी मैंने। बस अब ग्रेवी बनने के बाद मैं पनीर को मिक्स करूँगी, दो मिनट लगेगा, बन जाएगा। तो बस उसके बाद में हम खाना लगाने की तैयारी कर रहे थे और मैंने हस्बैंड को बोला, फिर यहाँ पे मेरे पुलाव रेडी हो गए थे और फिर हमारा डिनर लग चुका है, तो कपड़े चेंज करके हम लोग डिनर के लिए बैठ चुके हैं। तो डिनर में था आज पुलाव था, पनीर था, पूड़ी थी, तो पनीर, पूड़ी, चावल एंड बस देख सकते हैं। Bye bye.